दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। इन दिनों देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी, जो एक समय देश की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी थी, आप सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी तो नहीं है लेकिन विपक्ष की अभी भी सबसे बड़ी पार्टी है, कांग्रेस की बात मैं कर रहा हूं। तो कांग्रेस पार्टी इन दिनों चिंतन कर रही है और चिंतन करने के लिए उसने जगह जो चुनी है वह देश में सबसे गर्म रहने वाला प्रदेश राजस्थान है। और राजस्थान के उदयपुर में, झीलों की नगरी उदयपुर में यह चिंतन शिविर चल रहा है। ये दो प्रदेश छत्तीसगढ़ और राजस्थान, यही दो प्रदेश अब बच गए हैं जहां कांग्रेस पार्टी सचमुच सत्ता में एक प्रमुख भूमिका यूं कहा जाए या वो सरकार पूरी तरह चला रही है। दोनों उसके जो मुख्यमंत्री हैं कांग्रेस के, वो इन प्रदेशों में अपनी कंप्लीट पूरी मेजॉरिटी के साथ सरकार चलाते हैं। तो इस तरह उसने राजस्थान को चुना है। अब सवाल इस बात का है कि चिंतन शिविर, इस चिंतन शिविर में वो क्या चिंता उसकी है, वो किन चीज़ों को एड्रेस करना चाहती है। सबसे पहले तो ये बताना बहुत ज़रूरी है कि कांग्रेस पार्टी ने अतीत में और भी चिंतन शिविर किए। एक चिंतन शिविर उसने 1998 में किया था पचमढ़ी में, मध्य प्रदेश के, और दूसरा जो उसने किया था 2003 में शिमला में किया था। 1998 के जो चिं, का जो चिंतन शिविर था उसे लेकर तो कहा जाता है कि उसमें जितना उससे निकला उससे ज़्यादा वह विवादों में फंसा। लेकिन 2003 का जो चिंतन शिविर शिमला का था उसमें सचमुच कांग्रेस पार्टी संकट से उबरती नजर आई और कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi ने उसी चिंतन शिविर से एक तरह से आह्वान किया था और अपने कार्यकर्ताओं को बताया था कि कैसे वो भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली एनडीए वन की सरकार यानी अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को कैसे शिकस्त देगी और कैसे वो डेमोक्रेटिक सेकुलर पार्टी जो देश की है उनके साथ एक अलायंस बनाकर चुनाव लड़ेगी, पूरे देश में कैसे मोबिलाइज करेगी, इसके बारे में स्ट्रेटजी वहां बनाने की, बनाने की, बनाने के एजेंडे को प्रमुखता मिली थी। तो एक तरह से माना जाता है कि कांग्रेस पार्टी को यूपीए वन यूपीए टू के दौरान जो सत्ता मिली उसकी आधारशिला चिंतन के स्तर पर, अगर विचार के स्तर पर देखा जाए तो शिमला कॉन्क्लेव में रखी गई थी। अब सवाल इस बात का है कि क्या उदयपुर का यह चिंतन शिविर जिसको आ, वो कहा जा रहा है नौ संकल्प शिविर, क्या ये वाकई कोई नया संकल्प आ, देगा कांग्रेस पार्टी को? क्या उससे कोई नया संकल्प राजनीति के लिए, संगठन के लिए निकलेगा? इसका क्या एजेंडा है?
जो छन कर बात आई है, क्योंकि ये मीडिया के लिए ओपन नहीं है, सिर्फ कांग्रेस अध्यक्ष के भाषण को मीडिया के लिए ओपन रखा गया था। हमने उदयपुर स्थित अपने तमाम जो मित्र हैं, सूत्र हैं और बहुत सारे राजनीतिक लोग भी हैं जी, उनसे जो मशविरा किया, बातचीत मैंने की, उससे मैंने पाया और वो ये कि कांग्रेस पार्टी इस वक्त देश में जितनी बिखरी नजर आती है, जितनी बेहाल नजर आती है, उसके मुकाबले उदयपुर में सचमुच ज़्यादा उसकी स्थिति ऑर्गेनाइज्ड है, यानी उतना बिखराव नहीं है। इस सम्मेलन में, इस चिंतन शिविर में बहुत ऑर्गेनाइज्ड ढंग से बातचीत हो रही है। आधे दर्जन कमेटियां बनाई गई हैं और इन कमेटियों के कन्वीनर्स जो इस इनके चीफ हैं वो छः सात आठ लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं कमेटी को कैसे डिस्कस करना है, किन मुद्दों, जैसे राजनीतिक कमेटी तो उसके जो कन्वीनर हैं या प्रमुख हैं वो खड़गे साहब हैं। खड़गे साहब कांग्रेस के बहुत वरिष्ठ नेता हैं, लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों सदनों में वो लंबे समय तक रहे हैं और अपनी एक महत्वपूर्ण उन्होंने पारी कांग्रेस पार्टी में शासन के दौरान भी वो सरकार में भी रहे हैं, तो उन्होंने एक बड़ी पारी उनकी है रही है राजनीति में। कर्नाटक से आते हैं तो वो राजनीतिक जो मसले हैं उनकी कमेटी को हेड करते हैं। इसी तरह से सांगठनिक जो मसले हैं, मुकुल वासनिक हैं, बहुत सारे हैं, सोशल जस्टिस को लेकर भी एक कमेटी है, उस पर भी बात हो रही है। तो कहने का मतलब ये कि बहुत ऑर्गेनाइज ढंग से कांग्रेस पार्टी उदयपुर में डिस्कशन कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस तरह से कांग्रेस के शिविरों में, कांग्रेस के सम्मेलनों में मेला जैसा एक दृश्य पहले रहता था, खासकर प्लेनरी सेशन, ऐसा लगता था कि मेला लगा हुआ है। तो ये मेले जैसा माहौल कम से कम उदयपुर में कांग्रेस के शिविर में नहीं है। वाकई ऐसा लगता है कि कांग्रेस पार्टी सीरियस है अपनी अपनी बेहाली को लेकर, अपनी अपनी स्थिति जो उसकी है राजनीतिक तौर पे देश में कहीं भी उसको कोई कामयाबी मिलती नजर नहीं आ रही है। हर जगह उसके हाथ में विफलता, ऐसा लगता है कि उसके जो हाथ हैं, हाथ चुनाव चिन्ह है कांग्रेस पार्टी का, ऐसा लगता है कि हाथ की जितनी रेखाएं हैं कोई साथ नहीं देती नजर आ रही हैं। कांग्रेस के कांग्रेस के लोग, बड़े नेता वैसे भी काफ़ी हस्त रेखाओं पर यकीन करने वाले रहे हैं। लोग हाथ पंडितों से दिखाते हैं, ज्योतिषियों से दिखाते हैं और कई बार ऐसा लगता है कि जो अब जैसे याद है मुझे कि पीवी नरसिंह राव तो ज्योतिषियों पर इतना यकीन करते थे कि कोई भी अपना कार्यक्रम ज्योतिषियों से पूछे बगैर, हस्तरेखा जो जो विशेषज्ञ हैं उनसे पूछे बगैर कोई काम ही नहीं करते थे। तो अब देखना यह है कि कांग्रेस पार्टी इतने ऑर्गेनाइज ढंग से जो ये चिंतन शिविर कर रही है, जिसमें संख्या जैसा मैंने पहले कहा कि कम है, बुलाए गए लोगों की, काफ़ी देखकर समझकर लोगों को बुलाया गया, बल्कि इसको लेकर नाराज़गी भी है। आ, बहुत सारे पार्टी के प्रमुख नेता, कई जगह तो प्रदेशों के जो मंत्री हैं, अब जैसे झारखंड में वहाँ पर अलायंस की सरकार है और उस अलायंस में सत्ताधारी जो वहाँ पर गठबंधन है उसमें कांग्रेस पार्टी है, वहाँ के मंत्रीगण भी नहीं बुलाए गए हैं। बहुत सारी सारे प्रदेशों में, जैसे महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में भी वो गठबंधन में है, उसकी सरकार लीड तो खैर उद्धव ठाकरे जी कर रहे हैं शिवसेना के, लेकिन वहाँ वहाँ भी बहुत सारे लोग नहीं बुलाए गए हैं। तो उसके बड़े प्रमुख नेता भी नहीं बुलाए गए हैं, लेकिन संगठन से जुड़े बहुत सारे लोग हैं जो उतने इंपॉर्टेंट पहले नहीं माने जाते थे, उनको बुलाया गया है। जैसे कन्हैया कुमार, कन्हैया कुमार नए नए कांग्रेस में गए हैं। जिग्नेश मेवाणी तो कांग्रेस पार्टी के ऑफिशियली मेंबर भी अभी नहीं हैं जहां तक मेरी जानकारी है, लेकिन वो कांग्रेस के समर्थक हैं और सदन में वो निर्दलीय विधायक हैं, कांग्रेस पार्टी के से एसोसिएटेड हैं और एक तरह से सांगठनिक रूप से भी उसकी मदद करते हैं, लेकिन उनको भी बुलाया गया है। तो हमारा ये कहना है कि ज़रूर कांग्रेस पार्टी ने सोचा है, समझा है और आ, कुछ इरादा ज़रूर उसका है कि कैसे इस डिस्कशन को हम आगे अपनी प्रैक्टिस में, अपने अपने कामकाज में कैसे इसका फ़ायदा उठाएं। लेकिन सवाल इस बात का है कि जो अब तक जो डिस्कशन हुआ है उसमें काफ़ी रूटीन किस्म के मसले हैं और काफ़ी कई जगह तो बड़े कर्मकांडी ढंग के विचार आ रहे हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पे कि भाई एक परिवार से एक व्यक्ति चुनाव लड़े या न लड़े, अरे या तो आप फैसला कर दीजिए कि बिल्कुल एक परिवार से एक ही वो एक ही आदमी टिकट पाएगा, और नहीं तो फिर इस मुद्दे को छेड़िए मत, जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। लेकिन अब वहां पर यह भी चल रहा है कि साहब एक फैमिली से एक व्यक्ति जरूर वही टिकट पाएगा, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस रहेंगे। एक्सेप्शंस का मतलब कि जो पाँच साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं, पॉलिटिकल प्रैक्टिस जिनकी है, जो पाँच साल से राजनीति कर रहे हैं, सक्रिय स्तर पर पार्टी से जुड़े हुए हैं, उनको छूट रहेगी। तो इस तरह की चीज़ें बहुत पेचीदा हैं और मैं समझता हूं कि इन पर समय जाया करने से ये टोकनिज्म, मतलब एक दिखावे दिखावे की चीज़ें हैं। या तो आप साफ साफ जो करना है वो कीजिए, और नहीं तो दिखावे की चीज़ों पर ज़्यादा वक्त लगाने से ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि आप अपनी ठोस रणनीति बनाइए कि आपको करना क्या है, सॉफ्ट हिंदुत्व या आपको बिल्कुल सेकुलर डेमोक्रेटिक ढंग से एक पॉलिटिकल पार्टी चलानी है। मध्य प्रदेश से लेकर बहुत सारे सूबों में हमने अतीत में देखा चुनाव के दौरान कि कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम नजर आई। बी टीम, उसके नेता जनेऊ दिखाते रहे, उसके नेता पूजा करते रहे चुनाव के दौरान, वो हर जगह कहीं महामृत्युंजय जाप करते नजर आए, कहीं चंदन लगाकर घूमते नजर आए, कहीं वो भगवा वस्त्र पहनकर घूमते आए। तो ये जो चीज़ें रही हैं कांग्रेस पार्टी में, क्लियरिटी माने स्पष्टता नहीं है, एक साफ सफाई नहीं है कि दरअसल उन्हें अपनी आज के दौर में उन्हें किस रूप में अपने को पेश करना है। सबसे बड़ी जो कांग्रेस पार्टी की चुनौती है वो दोस्तों हिंदी हार्टलैंड में है।
साउथ में जो उसका बहुत प्रभावशाली आधार रहा है वो भी लगभग छिटक गया है। आंध्र प्रदेश जहाँ लंबे समय तक वो राज करती रही, लंबे समय तक, वहाँ वह अब दूसरे नंबर की भी पार्टी नहीं रह पाई है। तेलंगाना जो उसने क्रिएट किया, कांग्रेस पार्टी जब सत्ता में थी तभी तेलंगाना बना। तेलंगाना जो है वह sonia gandhi कांग्रेस अध्यक्ष, यूपीए की उस समय की चेयरपर्सन माना जाता है कि ये उनका इनिशिएटिव था, उनकी पहल पर तेलंगाना नाम के नए राज्य की आधारशिला रखी गई। टीआरएस का जो आंदोलन चल रहा था उसमें ये समझौता हुआ। लेकिन उस तेलंगाना में भी कांग्रेस पार्टी आज कहीं नहीं है। जो कुछ अभी है दक्षिण में अगर देखा जाए तो वो केरल और कर्नाटक में है, और वहां भी हालात बहुत अच्छे नजर नहीं आ रहे हैं। केरल में सीपीआईएम ने दूसरी बार चुनाव जीता, जो आमतौर पे केरल में नहीं होता रहा है। पांच-पांच साल अदला बदली होती रही है। तो कुल मिलाकर कांग्रेस पार्टी की स्थिति साउथ में भी बहुत शानदार नहीं कही जा सकती है। तो हिंदी हार्टलैंड में उसको असली लड़ाई फिलहाल लड़नी है और उत्तर प्रदेश उसके लिए एक खुले मैदान की तरह है। समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी दोनों पार्टियों से उनके आधार, उनके जनाधार, उनका जो सोशल बेस है उसमें गहरी निराशा है। दलित समाज मायावती जी की पार्टी से बेहद बेहद नाराज है, क्योंकि उसको लगता है दलित समाज का बड़ा हिस्सा कि आखिर मायावती जी बहुजन समाज पार्टी की सबसे बड़ी नेता सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी से इस तरह से क्यों सहयोग करती हैं, आखिर क्या वजह है कि वो इतनी डरी हुई हैं, वो क्या वजह है कि वो खुलकर सामने नहीं आती हैं। दलित लोगों पर अत्याचार होता है, दलित लोगों पर दमन होता है, तब भी वो खुलकर मैदान में नहीं उतरती हैं, वजह क्या है? ठीक इसी तरह से अखिलेश यादव को 2022 के विधानसभा चुनाव में पिछड़ों ने, यहां तक कि दलितों के एक हिस्से ने काफी समर्थन दिया और अकलियत यानी माइनॉरिटी कम्युनिटी ने थम्पिंग यानी पूरी तरह उनको भरपूर समर्थन दिया। इसके बावजूद वो लड़ते नजर नहीं आए। ऐसा लगा कि वो बच-बच के लड़ रहे हैं, ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं वो संकोच कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की जबरदस्त, अ, मुखालफत करने में। ऐसा लगता था कि वो, वो चुनाव जीतने के लिए नहीं लड़ रहे हैं, शायद वो विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी बनने के लिए लड़ रहे हैं। और ये वो कारण है जिससे पिछड़े वर्गों में भी काफी गहरी निराशा है। अगर भारत, अगर, अगर कांग्रेस पार्टी चाहे, अगर उसने सचमुच इस तरह की रणनीति बनाने का उसका, उसका विचार हो, तो वो उत्तर प्रदेश में आज की तारीख में बड़े प्लेयर के रूप में सामने आ सकती है। वो नाराज दलितों को और निराश माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों के साथ ओबीसी के सेक्शन में भी, बड़े सेक्शन में भी बड़ा समर्थन वो बना सकती है। लेकिन दुर्भाग्य देखिए, संयोग नहीं, दुर्भाग्य, विडंबना कि कांग्रेस पार्टी के कुछ एक कार्यकर्ताओं को छोड़कर जो असल नेता हैं, असल का मतलब जो कांग्रेस पार्टी के विचार को, कांग्रेस पार्टी के संगठन को अंदर से प्रभावित करते हैं, जो आला कमान के सबसे नजदीक हैं, वो सभी अपर कास्ट के लोग हैं। और अपर कास्ट जो उत्तर प्रदेश में है वो पूरी तरह उसका जो पूरा आम लोग, आम मतदाता है, उसका बड़ा हिस्सा भारतीय जनता पार्टी के साथ जा चुका है। लेकिन कांग्रेस पार्टी अपर कास्ट के नेताओं और सलाहकारों, रणनीतिकारों के भरोसे ही उत्तर प्रदेश में राजनीति कर रही है। आप देख लीजिए उनके जो नेता हैं, सदन में कौन होते हैं, सदन में, सदन के पीछे कौन होते हैं, पार्टी के अंदर कौन बड़े ऊपर ओहदे पर होते हैं, पार्टी के असल रणनीतिकार थिंक टैंक कौन होते हैं। तो ये बड़ा मसला कांग्रेस पार्टी के लिए है कि अगर दलितों, ओबीसी और माइनॉरिटी कम्युनिटी में आपको बेस बनाना है, जिसके बल पर आप राष्ट्रीय राजनीति में अपनी धमक, अपनी चमक, अपना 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 वजूद अगर अगर आप दिखा सकते हैं या उसको एसर्ट कर सकते हैं, तो आपको अपने नए सामाजिक आधार की तलाश करनी होगी, खासकर हिंदी हार्टलैंड में। और ये स्थिति बिहार बिहार से लेकर के झारखंड तक दिखाई देती है कि कि वह छत्तीसगढ़ की तरह ऐसा कोई प्रयोग नहीं कर पा रही है जिससे कि वो समाज के उन तबकों को जो आमतौर पे सबाल्टर्न यानी जो जो हाशिए के लोग हैं, जो उत्पीड़ित समाज के लोग हैं, जो दलित हैं, पिछड़े हैं, ट्राइबल्स हैं, माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं, पसमादा मुस्लिम हैं, उनको वो कैसे जोड़े। तो मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी अपने इस चिंतन शिविर में, मुझे नहीं मालूम कि इन विषयों पर वो किस तरह डिस्कशन कर रही है। सोशल जस्टिस के नाम पर एक कमेटी जरूर बनी है, लेकिन सोशल जस्टिस की कमेटी किन मसलों को डिस्कस कर रही है। हमें याद है कि यूपीए के दौरान सोशल जस्टिस की एक कमेटी बनी थी और उसका काम था उसका काम था कि वो निजी क्षेत्र में एफर्मेटिव एक्शन को कैसे इंट्रोड्यूस करे। दस साल दस साल तक सरकार रही, लेकिन उसने कोई रिपोर्ट नहीं दी और सरकार ने एग्जीक्यूट ही नहीं किया। मनमोहन सिंह की सरकार ने वादा करने के बावजूद, यूपीए के प्रोग्राम में इसको शामिल करने के बावजूद कि निजी क्षेत्र में आरक्षण या एफर्मेटिव एक्शन को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, ये लागू नहीं कर सकी, क्योंकि अपर कास्ट के बड़े नेताओं का कांग्रेस पार्टी पर प्रेशर था। तो हमारा कहना है कि असमंजस में फंसी हुई पार्टी न चुन पा रही है कि ये ये हमारे साथ रहेंगे कि वो रहेंगे। वो कुल मिलाकर बीजेपी के बीजेपी के एक तरह से पिछलग्गू भी नहीं कहेंगे, बल्कि यूं कहा जाए कि एक विचारहीनता के दलदल में डूबी हुई है। तो चिंतन शिविर से उदयपुर के क्या सचमुच कोई नया चिंतन निकलेगा? क्या उसके पास समाजों को, समुदायों को और जनाधार को तलाशने का कोई नया नया मिजाज उसके अंदर दिखेगा? क्या दिखेगा? क्या क्या उसके नेता वाकई बदले नजर आएंगे या वही पुरानी बातों को वो पीटते रहेंगे, एक सॉफ्ट हिंदुत्व की लाइन लेकर और लोगों को खुश करने की कोशिश करते रहेंगे कि बीजेपी से महंगाई और बेरोजगारी के कारण जो नाराज लोग हैं वो सीधे हमारे पास आ जाएं। तो क्या ये संभव होगा? ये बड़ा प्रश्न है उदयपुर के चिंतन शिविर से। तो दोस्तों, आज कांग्रेस पार्टी के इस चिंतन शिविर पर फिलहाल इतना ही और बिल्कुल आखिर में हम ये कहना चाहेंगे कि कांग्रेस पार्टी को अगस्त में चुनाव अपना संगठन का अगस्त सितंबर में कराना है। ये आज तक साफ नहीं हो पाया है कि कांग्रेस में rahul gandhi को अध्यक्षता संभालनी है या नहीं संभालनी है। अगर नहीं संभालनी है तो नए नेतृत्व पर उसको विचार करना चाहिए। और दूसरी बात एक और है कि कांग्रेस पार्टी में बूढ़े और युवा पीढ़ी को लेकर बहुत बवाल है, काफी विवाद है। अब उदाहरण के तौर पे जहां ये सम्मेलन हो रहा है वहीं पर अशोक गहलोत बनाम सचिन पायलट ने, पायलट चल रहा है। लोग कहते हैं कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री का दावेदार बनाकर पेश किया जाना चाहिए और अशोक गहलोत को बैकग्राउंड में डाल देना चाहिए। मुझे लगता है कि इस तरह की, इस तरह का जो सोच है वो कांग्रेस के लिए बहुत फायदेमंद नहीं है। कांग्रेस पार्टी के लिए बुजुर्ग पीढ़ी के लोग और युवा पीढ़ी के लोग दोनों की जरूरत है। अब आपने देखा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया से लेकर के और जितिन प्रसाद तक और आरपीएन सिंह तक, ये सभी नई पीढ़ी के लोग थे, बहुत नजदीक थे rahul gandhi के, लेकिन तीनों के तीनों बीजेपी में चले गए। आप सोचिए, इसका मतलब कि उनके पास कोई आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट नहीं था। लेकिन जो, आ, अशोक गहलोत 70 से ऊपर के हैं, वो उनका आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट देखिए कि उन्होंने कभी कभी वो पार्टी लाइन से, पार्टी की विचारधारा से, सेकुलर डेमोक्रेसी से, कॉन्स्टिट्यूशन से, नेहरू गांधी की जो विचारधारा कांग्रेस जिसका ढोल पीटती है, उससे वो कभी पीछे नहीं हटे। तो आपको ये देखना होगा कि केवल उम्र के हिसाब से आप अपने नेतृत्व का या अपने पसंद, अपने पसंदीदा नेताओं का या पदाधिकारियों का अगर केवल चयन करेंगे कि अमुक उम्र से ऊपर का नहीं, तो मैं समझता हूं कि ये भी एक कर्मकांडी प्रयास होगा, इसका भी कोई फायदा नहीं उठे, उठा, उठा पाएंगे आप। आपको तय करना होगा कि विचार के स्तर पर आपके साथ है कौन और नए विचार किसके पास हैं। सबसे बड़ी समस्या है, और बिल्कुल आखिर में मैं यही कहना चाहूंगा कि कांग्रेस के पास नए विचार होने चाहिए, वो विचार दिखाई नहीं दे रहे हैं। क्या इस चिंतन शिविर में नए विचार आएंगे? ये उदयपुर से सामने बात आएगी। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।